शुक्रवार का यह उपाय खींच लाएगा प्यार, पैसा और प्रॉपर्टी। नमस्कार मित्रों, स्वागत है Siddhtotke चैनल पर आप सभी का एक बार फिर से। यह उपाय इतना अच्छा है कि आप इसे तो करना ही चाहेंगे, क्योंकि इसे करने में कोई समस्या नहीं आने वाली। ना इसे रोज़ रोज़ करना है, ना तो इसको करने के लिए आपको कोई माला मंत्र की आवश्यकता पड़ने वाली है, ना ही कोई यंत्र लिखना है, कुछ भी करना नहीं है। उपाय बहुत आसानी से हो जाने वाला है। क्या करना है इस उपाय में, क्या-क्या लाभ देने वाला है, तो पहले लाभ समझ लेते हैं। मान लेते हैं आपका लव लाइफ बहुत बुरा चल रहा है, मैरिटल लाइफ बहुत बुरी चल रही है, जॉब लाइफ बहुत बुरी चल रही है, स्टडी का टाइम है, स्टडी की लाइफ है तो स्टूडेंट लाइफ बहुत ख़राब चल रही है। कहीं पर कोई भी समस्या है, कहीं किसी विवाद में पड़ गए हैं, बार बार नाम खराब हो रहा, अपमानित होना पड़ता है, घर के लोग आपस में प्रेम नहीं रखते, आपस में एक दूसरे के प्रति षड्यंत्र रचते रहते हैं, बाहर जा कर के अपने घर की बातें करते हैं, अन्य लोगों से अपने घर के मसले हल करवाने की कोशिश करते हैं, जिससे घर की बदनामी होती है। अगर ये सब चीज़ें हो रही हैं आपके घर में, कोई रोग पड़ गया है जो जा ही नहीं रहा, आँखों से जुड़ा हुआ रोग है, सर से जुड़ा हुआ रोग है, बाल बहुत झड़ते हैं, कितना भी मेकअप कर लो लेकिन वो ग्लो नहीं मिल रहा आपको, कोई भी आप बात करें, अच्छा खाते पीते फिर भी पर्सनैलिटी डेवलप नहीं हो रही, लोगों के सामने खड़े होते हैं प्रभाव नहीं बना पाते हैं, कोई और आता है महफिल लूट के चला जाता है और आप खड़े रह जाते हैं। ये सब जितनी भी बातें हैं बहुत अच्छे हैं पढ़ने में लेकिन हाईलाइट ही नहीं हो रहे, बहुत आता है लेकिन मार्क्स नहीं आते हैं। तो ऐसी कितनी भी चीज़ें हैं जो हो रही हैं, तो आपकी रियल लाइफ में जो परेशानियां उनको दूर करने के लिए सटीक सा उपाय है। कैसे करेंगे, आइए उसको समझते हैं। इस उपाय को करेंगे तो आपके घर का vastu दोष भी दूर हो जाता है। ठीक, दूर होने का मतलब है उसमें कमी आती है, उसके प्रभाव में कमी आ जाएगी। जो दोष है जिसके कारण समस्याएं बड़ी-बड़ी बनी हैं तो वो थोड़ा कम हो जाएगा। घर के देवी देवता प्रसन्न होते हैं, कुल देवी कुल देवता हैं तो प्रसन्न होते हैं, आपके इष्ट देवता प्रसन्न होते हैं तो आपको लाभ मिलता है। आपके पितृ प्रसन्न होते हैं तो आपको लाभ मिलता है। तो पितरों की शांति करवानी चाहिए, उनको प्रसन्न करने के लिए घर में बार बार पूजा पाठ या इस तरह की चीज़ें बनाने का विधान नहीं है। कोशिश करना चाहिए कि आप उनकी शांति करवाएं। शांति करवाने के लिए कई तरह के कर्म हैं और समय-समय पर होते रहते हैं। अब हम बात करेंगे इस उपाय को करना कैसे है, और उससे पहले एक और जानकारी कि अगर आप लंबे समय से समस्याओं में पड़े हुए हैं तो ज़रूर अपनी कुंडली एनालिसिस कराइए, कुंडली दिखाइए। कुंडली के लिए आपकी बर्थ डिटेल्स का होना ज़रूरी है, जिसमें बर्थ टाइम, बर्थ प्लेस और डेट ऑफ बर्थ की ज़रूरत होती है। यदि नहीं है तो अपने दोनों हाथों का फ़ोटो भेजिए, अपना एक फ़ोटो भेजिए और उसका एनालिसिस करवाइए। तो इस तरीके से आपके बारे में जो भी समस्या चल रही है उसका पता चल जाएगा और उसके अनुसार आपको उपाय बता दिए जाएंगे। तो वो उपाय ज़्यादा कारगर होते हैं।
ऐसा क्यों? क्योंकि आपको लक्षण ही नहीं बल्कि कारण भी पता चल गया है। तो कारण का इलाज करने से लक्षण स्वतः ही ख़त्म हो जाते हैं। जब केवल लक्षण का पता हो तो अंदाजे से दवाइयाँ चलती हैं, तो हो सकता है लक्षण धीरे धीरे ख़त्म हो, आराम लगने लगे, लेकिन कारण तो नहीं दूर हुआ, इसलिए कारण का इलाज आवश्यक है। अब हम चलते हैं सीधे उपाय की तरफ। उपाय क्या है? आपको लानी है एक इत्र की शीशी। इत्र खस का हो सकता है, चंदन का या गुलाब का हो सकता है, इनमें से कोई भी ले सकते हैं। अन्य भी आते हैं, आप उनको भी ले सकते हैं। तीन मैंने वो बताए जो विशेष हैं, इस कार्य के लिए विशेष माने जा रहे हैं। इनका प्रयोग करना आपके लिए सबसे अच्छा रहने वाला है। फिर भी आपको जो पसंद हो, जिस इत्र की सुगंध आपको पसंद है, आप उसे ले आइए, तो अपने आप ही घर में खुशियाँ आने वाली हैं। कैसे? इत्र लाएंगे, उसकी शीशी को खोलना है, उसके ऊपर एक और अंदर ढक्कन लगा है, उसको भी निकालेंगे और रुई का एक छोटा सा टुकड़ा ले लीजिए। रुई का पतला सा फाहा या छोटी सी बॉल बनाइए, बहुत उसमें ज़्यादा रुई ना रहे, जितना कम से कम हो। इत्र के मुंह पे लगाना है, बंद नहीं करना है, बिल्कुल उसको एकदम से बंद नहीं करना है। ऐसे लगा दीजिए कि ऊपर से कोई चीज़ इत्र के अंदर ना जाए, लेकिन इत्र की महक बाहर आती रहे, उसकी सुगंध बाहर आना आवश्यक है। तो इसे करें कब और कब करें, दिन कौन सा हो, तो इसे करें आप सुबह अपनी पूजा करने के साथ। और किस दिन करें, तो विशेष दिन इसके लिए शुक्रवार है। बाकी अन्य दिनों में भी किया जा सकता है, तो आप जिस भी दिन इस वीडियो को देखें उस दिन भी कर सकते हैं, या फिर शुक्रवार को इसको विशेष रूप से कर लीजिए। शीशी पहले ला सकते हैं इत्र की, उपाय शुक्रवार को कर लीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। कितनी बार करना है, करने की आवश्यकता ऐसी नहीं कि बार बार करना पड़े। आप बड़ा शीशी ले आइए, एक बार उसको जैसा मैंने कहा ढक्कन हटा के रुई लगा के रख दीजिए और उसकी सुगंध निकलने दीजिए। रखेंगे कहाँ? पूजा स्थल पर रखेंगे। आपके घर का पूजा स्थल आपके घर में उत्तर पूर्व के कोने पर होना चाहिए, ईशान्य कोण पर होना चाहिए और उसी कोण पर इस शीशी को भी रखना चाहिए। ये है तरीका। मजबूरी बस आपके यहाँ ऐसी व्यवस्था नहीं हो पा रही है, आप फ्लैट सिस्टम में रहते हैं, अपार्टमेंट्स में रहते हैं जहाँ आपके मन मुताबिक नहीं हो पाई हैं चीज़ें, तो कोशिश करिए कि जिस कमरे में भी आप पूजा करते हैं वहाँ पर जो व्यवस्था आप कर सकें तो वहाँ का ईशान्य कोण ले लीजिए और उस कमरे में ईशान्य कोण पर रख दीजिए। कुछ ही दिनों में इसका प्रभाव आपको अच्छे से महसूस होने लगेगा। वैसे तो पहले दिन से ही इसके प्रभाव को देखा जा सकता है।
आप सुबह करेंगे, शाम तक आपका दिन अच्छा ही बीतेगा, करके देखिएगा। अब ऐसा इसमें नहीं बोला गया है कि अब कोई समस्या नहीं आएगी, समस्या आएगी, समस्या हमेशा आती है, समस्या हर पल आती रहती है, लेकिन उसका निराकरण होता रहेगा और आप अपने जीवन में स्मूथली आगे बढ़ेंगे, बिल्कुल सरलता से आगे बढ़ पाएंगे। तो उम्मीद करूंगा आपको ये छोटा सा और विशेष उपाय पसंद आया हो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, खुश रहिए।